Welcome everyone, मैं हूं प्रतीक्षा। गाइस, क्या होगा जब अर्थ से सारे के सारे ट्रीज खत्म हो जाएंगे? ना तो कोई रोशनी बचेगी, ना ही सांस लेने के लिए ऑक्सीजन बचेगी। ऐसा होना बिल्कुल पॉसिबल हो सकता है अगर ऐसे ही हमारे एनवायरनमेंट को हार्म होता रहेगा। ऐसी एक मूवी को प्रेजेंट करने के लिए 2020 के अंदर एक मूवी आई थी जिसका नाम था 2067, जिसका पूरा कॉन्सेप्ट हमें ये बताता है कि इन्वेंशन करना कोई बड़ी बात नहीं है, टाइम ट्रेवल करना भी कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन अगर आप इन चीजों को मेंटेन नहीं कर पाएंगे तो इन सारी चीजों का कोई फायदा नहीं है। वैसे तो गाइज ये पूरी मूवी टाइम ट्रेवल के अंदर घूमी हुई है, जिसके अंदर आपको प्रेजेंट टाइम इसी के साथ में 407 इयर्स आगे पहुंची हुई फ्यूचर स्टोरी भी बताती है। ये दोनों पैरेलल चलती रहती है, जहाँ पे आपको सारी चीजें मैं इजी वे में समझा दूंगी, जहाँ पे मूवी के लास्ट में आप ये सारी चीजें बिल्कुल आसानी से समझ जाएंगे। मूवी की स्टार्टिंग इसी सीन से होती है कि अर्थ के ऊपर इतने ज्यादा डेवलपमेंट हो गए कि यहाँ पे अमेज़न का फॉरेस्ट तक नहीं बचा। जैसा कि बताया जाता है कि अमेज़न का फॉरेस्ट सबसे बड़ा है, लेकिन यहाँ भी कोई प्लांट नहीं बचा। इसी के साथ में अब अर्थ पे किसी तरीके की कोई रोशनी नहीं है। जब प्लांट ट्री नहीं रहेंगे तो ऑक्सीजन भी नहीं रहेगी। ये टाइम था 2067 का। उस टाइम पे एक कंपनी ने आर्टिफिशियल ऑक्सीजन का इन्वेंशन किया। लोग इसी ऑक्सीजन के ऊपर जी रहे थे जो कि न्यूक्लियर रिएक्टर की मदद से डेवलप की जा रही थी। ना तो लोगों के पास में काम था और ना ही इतने पैसे कि वो ऑक्सीजन खरीद सके। क्राइम रेट्स काफी हद तक बढ़ चुकी थी। तब हमें इस कहानी के मेन लीड दिखाए जाते हैं जिसका नाम था ईथन वाइट। ईथन का एक बहुत ही छोटा सा घर था जहाँ पे उसकी वाइफ रहा करती थी जिसका नाम जैंती था। जैंती को भी ऑक्सीजन से रिलेटेड कोई ना कोई प्रॉब्लम थी, इसी कारण एथन से हंसी मजाक करते हुए ऑक्सीजन मास्क पे ही उसके ब्लड ड्रॉप्स गिर जाते हैं। एथन के साथ हम उसका एक बेस्ट फ्रेंड जूड भी देखते हैं, जहां हम देखते हैं कि एथन और जूड को कुछ लोग आके एक कंपनी में ले जाते हैं जिसका नाम कॉर्नी कॉर्पोरेशन था, जहां पे एथन मिलता है इसी कंपनी की डायरेक्टर से जिसका नाम रेजिना था। एथन को ये समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर उसे क्यों बुलाया गया, जहां रेजिना कहती है कि तुम ही व्हाइट के बेटे हो ना। इसी के साथ भी हम एथन के हाथ पे एक रिस्ट बैंड भी देखते हैं। अब एथन को ही यहाँ पे क्यों सेलेक्ट किया गया ये हमें आगे पता चलता जाएगा। एथन को एक लैब में लेके आया जाता है जहाँ पे एक बहुत ही बड़ा गैजेट उसके सामने था। एथन को बताया जाता है कि 20 साल लगे हैं इस मशीन को बनाने के अंदर। यहाँ हमें पता चलता है कि एथन के फादर जिनका नाम रिचर्ड वाइट था वो एक बहुत ही बड़े साइंटिस्ट थे और इसी टाइम ट्रेवल की मशीन के ऊपर काम कर रहे थे। रेजिना का कहना था कि हमने रेडियो वेव्स इसी मशीन के थ्रू आगे की तरफ भेजी थी ताकि फ्यूचर से हमें कोई ना कोई रिस्पॉन्स आ सके, लेकिन रिस्पॉन्स जो आया है वो डिकोड होके आया है। अब जब एथन अपनी आंखों से उस डिकोड को पढ़ता है तो वहां लिखा था सेंट ईथन व्हाइट। इसका मतलब था कि फ्यूचर के अंदर कोई ऐसे लोग हैं जो कि चाहते हैं कि एथन उनसे आके मिले। रेजिना कहती है कि ये टाइमलाइन 407 इयर्स के बाद की है, यानी कि इंसान जिंदा बच चुके हैं। उन्हें जरूर ऐसी मेडिसिन के बारे में पता चला होगा जिससे हम लोग जिंदा रह पाए और ऑक्सीजन का ट्रीटमेंट हो सके, तो तुम्हें वहां जाना पड़ेगा। इस बात से एथन बिल्कुल साफ मना कर देता है कि ये एक पागलपन है, मैं कहाँ जाऊंगा, कब जाऊंगा, किधर पहुंचूंगा, ये बात किसी को भी नहीं पता, तो मैं अपनी जान ऐसे ही नहीं गवा सकता हूँ। एथन का फ्रेंड जूड उसे थोड़ी बहुत बात समझाता है कि अगर तुम ये काम कर पाओगे तो शायद हम सब के लिए अच्छा होगा। हम सब की छोड़ो, तुम्हारी वाइफ जो कि तुम्हारी आंखों के सामने मर रही है, एटलीस्ट तुम उसके लिए कुछ तो कर सकते हो ना। लेकिन एथन का कहना था कि मैं वहाँ नहीं जाऊंगा, भले ही मेरी वाइफ को कुछ भी हो जाए, लेकिन मैं उसके आखिरी टाइम में उसके साथ ही रहूंगा। मूवी के आगे हमें ये बताया जाता है कि एथन का बचपन कैसा था। एथन के बचपन में एथन अपने फादर से बहुत ही ज्यादा प्यार किया करता था। इवन एथन अपने बर्थडे पे भी अपने फादर का ही इंतजार कर रहा था। अब जब रिचर्ड एथन के बर्थडे पे उसके घर पहुंचते हैं तो एथन के लिए वो एक गिफ्ट लेके आए थे। रिचर्ड यहाँ पे एथन को कहते हैं कि तुम फ्यूचर के साइंस मैन बनने वाले हो, इतने इंपॉर्टेंट इंसान जितना कि तुमने सोचा भी नहीं होगा। तुम बहुत ही प्रीशियस इंसान हो मेरे लिए और हम सब के लिए। एथन जैसे उस गिफ्ट के अंदर हाथ डालता है तभी एथन के हाथ पे एक बैंड बन जाता है जो कि एथन से बिल्कुल अलग नहीं हो रहा था। यहाँ पे एथन की मॉम और रिचर्ड की वाइफ उसे बोलती है कि ये क्या किया तुमने मेरे बेटे के साथ में। रिचर्ड उस टाइम पे अपने बेटे को कुछ भी नहीं समझा पाता और वो वहां से चला जाता है, जिसके बाद में रिचर्ड कभी वापस नहीं आया था। यहाँ हम प्रेजेंट टाइम पे पहुंच जाते हैं जहाँ पे एथन अपनी वाइफ जेंटी के पास में आया था। जेंटी बोलती है कि तुम्हें वो प्रपोजल एक्सेप्ट कर लेना चाहिए, जहाँ एथन इस बात से फिर से मना कर देता है कि मैं तुम्हें छोड़ के कहीं भी नहीं जाने वाला हूँ। जेंटी कहती है कि तुम मेरे कारण इतना बड़ा काम अगर नहीं करो तो इस बात से मुझे बहुत ही बुरा लगेगा। तुम मेरे कारण नहीं, लेकिन हम लोगों की फ्यूचर जनरेशन के बारे में तो सोचो। जहाँ पे एथन को फिर से अपने बचपन का सीन याद आता है जहाँ पे उसने सर्वाइव करने के लिए बहुत स्ट्रगल किया था। एथन के सामने उसकी मॉम मारी गई और उसका मास्क तक टूट चुका था, तब उसे जूड मिला था। जूड ने ही एथन को जिंदा रखा था। अब एथन सोचता है कि शायद मुझे चले ही जाना चाहिए, जिसके बाद में अब वो रेजिना के पास में आता है और बोलता है कि मैं तैयार हूँ। एथन को सारी चीजें समझाई जाती है कि तुम्हें जो सूट दिया गया है उससे हम तुम्हें ट्रैक कर सकते हैं, इसी के साथ में तुम्हें वहाँ जाके बस क्योर लेना है और वापस से आना है। जैसे ही तुम इलाज ढूंढ लोगे तो यहाँ पे सब कुछ ठीक हो जाएगा। एथन को ये भी कहा जाता है कि हम तुम्हें सिर्फ भेज सकते हैं, वापस आने की चीजें हमें नहीं पता है। जिन लोगों ने मैसेज भेजा है वो लोग तुम्हें वापस भी भेज सकते हैं। एथन इस बात से फिर से डर जाता है कि आखिर मुझे कहाँ भेजा जा रहा है। इवन ये भी नहीं पता कि वो लैंड कहाँ पे करेगा। एथन को एक गैजेट दिया जाता है जिसका नाम आर्ची था। एथन उससे कम्युनिकेट कर सकता है और वो हर चीज जो कि एथन की जरूरत की थी वो सब कुछ उसे आर्ची में मिल जाएगा। ये भी कहा जाता है एथन को कि हमारे पास सिर्फ एक शॉट है, पूरे शहर की बिजली एक बार बंद करने पे जितनी बिजली इकट्ठी होगी उसी से हम तुम्हें भेज सकते हैं। कोशिश करना कि दो शॉट की जरूरत ना पड़े। बहुत सारी पावर के साथ में एथन को अब फ्यूचर में टाइम ट्रेवल करके भेज दिया जाता है। इतनी ज्यादा पावरफुल लैंडिंग के कारण एथन का पूरा सूट जलने लग जाता है। एथन अपना पूरा सूट उतार देता है। एथन को नहीं पता था कि उसने कहाँ लैंड किया है। एथन को अभी भी यही लग रहा था कि उसके पास में सांस नहीं आ रही है और शायद वो मर जाएगा। एथन अब तकरीबन 407 ईयर्स।
आगे पहुंच चुका है। लेकिन ये एक पूरी हरी भरी सी जगह थी जहाँ पे एथन सांस भी ले पा रहा था। इससे एथन को लगता है कि जरूर यहाँ पे रहने वाले इंसानों ने मेडिसिन ढूंढ ली होगी। एथन सबसे पहले तो प्लांट्स को और ट्री को फील करता है जो कि उसकी जनरेशन में उसे देखने तक के लिए नहीं मिले थे। जिसके बाद में एथन अपना आर्ची निकालता है और उससे लोकेट करके पूछता है कि मैं कहाँ पे हूँ, लेकिन आर्ची भी इस जगह को लोकेट नहीं कर पा रहा था। कुछ आगे बढ़ के उसे एक बंकर टाइप का दिखता है, लेकिन तभी उसके बाहर उसे एक स्केलेटन मिलता है। जब एथन उसे ढंग से देखता है तो पता चलता है कि सेम जैकेट इस स्केलेटन ने भी पहन रखा है जिसके सर पे एक गोली लग रखी है। इसी के साथ में हाथ में वही सेम रिस्ट बैंड जो कि अभी एथन के हाथ में भी है। एथन को ये चीज देख के बहुत गंदा वाला डर लगता है कि मेरा स्केलेटन यहाँ पे कैसे है, यानी कि मैं यहीं पे पड़ा पड़ा मर गया था। 407 इयर्स बाद में मैं कैसे मरा, इन सारी चीजों के जवाब अभी तक एथन को नहीं पता थे। एथन को इसी स्केलेटन के पास में दूसरा आर्ची मिलता है जिसके अंदर बहुत ही कम चार्ज बचा था, ओनली 2%, लेकिन फिर भी वो लास्ट रिकॉर्डिंग सुन लेता है जहाँ पे एथन को पता था कि इसके सामने एक आदमी और है जो कि एथन के मना करने के बावजूद भी एथन को शूट कर देता है, यानी कि एथन की मौत होना तो तय है। अब एथन बाकी चीजें ढूंढने लगता है कि शायद उसे कुछ ना कुछ तो मिल ही जाएगा, लेकिन उसे स्केलेटन के अलावा कुछ नहीं मिलता है। रात होने पे वो यहीं रुकता है, जिसके बाद में भूख लगने पे वो यहीं की कुछ बेरीज खा लेता है, लेकिन वो बेरी पॉइजन वाली बेरी थी, जिसके बाद में एक तरीके से एथन बिल्कुल अपने सेंस भूल चुका था। एथन को अटैक आने लगता है। एथन बस मरने ही वाला था कि तभी उसे अपनी आंखों के सामने काफी तेज रोशनी आती हुई दिखाई देती है। सामने आता हुआ आदमी एथन को ऐसा लग रहा था कि शायद वो उसे जान से मार देगा, लेकिन वो आदमी और कोई नहीं बल्कि जूड था, यानी कि एथन का बेस्ट फ्रेंड। जूड यहाँ पे एथन को यही बताता है कि मुझे तुम्हारी मदद के लिए भेजा गया है, हम लोगों को लग ही रहा था कि तुम ये सारी चीजें अकेले नहीं कर पाओगे। जहाँ पे एथन जूड को सारी बात बताता है कि देखो मुझे कैसे स्केलेटन मिला, इसी के साथ इसके सर में गोली लगी हुई है और एक आर्ची भी है, ये सारी चीजें मेरी ही है, यानी कि मैं वो सारी चीजें कर रहा हूँ जो कि इस स्केलेटन ने भी की थी। तो जूड कहता है तुम पागल वागल तो नहीं हो गए हो, तुम क्या बातें कर रहे हो। अब ये लोग आर्ची की मदद से फिर से थोड़ा बहुत आगे बढ़ते हैं, जहाँ इन्हें एक बंकर मिलता है। एथन की आईज को स्कैन कर लिया गया था और बंकर का गेट ओपन हो जाता है। अंदर जाने के बाद काफी दूरी तय करने के साथ में ही इन्हें एक हॉल मिलता है, जहाँ पे स्क्रीन पे एथन के लिए वेलकम लिखा था। एंटर करने पे प्रोसीजर आगे बढ़ने वाला था। जैसे ही एथन एंटर करता है कि तभी एथन के हाथ में काफी तेज दर्द होता है। वो जो रिस्ट बैंड था उसने एथन का ब्लड सैंपल लिया। ब्लड सैंपल जैसे रिकॉग्नाइज होता है कि अब तभी वो रिस्ट बैंड रेड से ग्रीन हो चुका था। एथन फिर समझ नहीं पाता कि जो सामने स्केलेटन था उसके भी हाथ में ग्रीन ही था, यानी कि मैं वो सारी चीजें करता जा रहा हूँ जो कि उस स्केलेटन ने की थी, यानी कि मेरे पास्ट ने अगर मैंने ऐसी ही चीजें की तो मैं मारा जाऊंगा। अब एथन को जूड के ऊपर भी शक होने लगता है कि तुम्हें कैसे पता कि मैं किसी प्रॉब्लम में था, और अगर उन लोगों को किसी को भेजना था तो उन्होंने डॉक्टर या फिर सोल्जर को क्यों नहीं भेजा, तुम्हें कैसे भेजा। तो जूड कह रहा है कि तुम मुझ पर शक क्यों कर रहे हो, हमें बस लगा कि तुम्हें मदद की जरूरत है इसलिए मैं यहाँ पहुंच गया। ये मशीन जैसे ही ऑन होती है कि तभी इसमें चार घंटे की टाइमिंग सेट हो जाती है वापस रिटर्न होने की। इस बात से जूड तो बहुत खुश था, लेकिन एथन को चीजें समझ में नहीं आ रही थी कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। तब यहाँ पे होलोग्राफिक रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाती है। जूड ये होलोग्राफिक रिकॉर्डिंग्स ईथन को नहीं देखने देता क्योंकि ये रिकॉर्डिंग्स ईथन के फादर रिचर्ड की थी। रिचर्ड बताते हैं कि हमने कई सालों की मेहनत से इसे बना लिया है, लेकिन जब हमने रेडियो वेव एक साइड से भेजी तो दूसरे साइड से वापस यही लिखा हुआ आया सेंड ईथन व्हाइट। तो आखिर मेरे बेटे को फ्यूचर के अंदर कौन जानते होंगे और उन्हें मेरे बेटे से क्या चाहिए होगा? ये सारी बातें रेजिना भी सुन रही थी। तभी यहाँ पे रेड अलर्ट हो जाता है, जिसके बारे में सिस्टम कहता है कि यहाँ पे बहुत ही कम इलेक्ट्रिसिटी बची है जो कि इस मशीन को नहीं चला सकती है। अगर चार घंटे के अंदर इसे वापस रिकनेक्ट नहीं किया गया तो ये न्यूक्लियर रिएक्टर जो कि जमीन के अंदर बेसमेंट में है वो ब्लास्ट हो जाएगा। इस चीज की ट्रेनिंग तो जूड और ईथन काफी समय पहले से करते हुए आ रहे थे, लेकिन इस बार ईथन पहले सोचता है कि चार घंटे में पहले हमें यहाँ से चीजें ढूंढनी पड़ेगी, उन लोगों को ढूंढना पड़ेगा जिन्होंने हमें बुलाया है। लेकिन ईथन जब अपनी आंखों के सामने देखता है तो उसे वहाँ कुछ भी नहीं मिलता है, सब कुछ बर्बाद था, कोई बिल्डिंग नहीं थी, कोई इंसान जिंदा भी नहीं था। उसे अपनी ही वाइफ, उस स्कूल के बच्चे सिर्फ और सिर्फ स्केलेटन में मिलते हैं। इस बात से ईथन को समझ में आ जाता है कि फ्यूचर में लोगों को कोई क्योर मिला ही नहीं था, ये सब कुछ एक छलावा है। ईथन को काफी ज्यादा पैनिक अटैक आने लगते हैं। इस चीज से जूड गुस्सा हो जाता है, जहाँ पे ईथन को फिर से याद आता है कि उसके फादर आखिर उसे छोड़ के कैसे गए थे। ईथन की मॉम के पास रिचर्ड का कॉल आता है और वो बोलते हैं कि मैंने तुम्हें जहाँ बुलाया है तुम लोग वहीं पहुंचो, तुम लोग सेफ नहीं हो। यहाँ पे ईथन की मॉम और ईथन निकल पड़ते हैं, लेकिन रास्ते के अंदर ही ईथन की मॉम को शूट कर दिया जाता है और ईथन के चेहरे से मास्क हटा दिया जाता है। ईथन ने अपनी मॉम को मरते हुए देखा और इसी के साथ खुद भी वो मर ही रहा था। अगर जूड नहीं आता तो वो जिंदा भी नहीं बचता। लेकिन इस टाइम तक ईथन को जूड पे डाउट हो चुका था कि आखिर तुम्हें वहाँ जाने की इतनी जल्दी क्यों पड़ी है, हम लोग नहीं बच पाएंगे, अगर हमारे पास में कोई मेडिसिन है ही नहीं, कोई क्योर है ही नहीं, तो हम वापस जाके भी क्या करेंगे, इससे अच्छा है कि हम यहीं पे रह जाएं। जूड इस बात से गुस्सा हो जाता है और गन निकाल लेता है, जहाँ पे ईथन कहता है कि तुम्हारे पास ये गन कैसे आई, तुमने ही मुझे जरूर फ्यूचर में मारा होगा। तो जूड गुस्से में कहता है कि मैं बस तुम्हारी देखभाल के लिए इसे लेके आया था, लेकिन अब तुम मुझे बहुत गुस्सा दिला रहे हो। तो ईथन कहता है कि मेरी देखभाल के लिए तुम्हें गन की क्या जरूरत है, यहाँ पे तुम्हें नुकसान कौन पहुंचा सकता है। जूड ईथन की कोई बात नहीं सुनता और उसे जल्द ही ले आता है न्यूक्लियर रिएक्टर को ठीक करने के लिए। ये दोनों पहुंचते हैं कैबिनेट के अंदर, जहाँ पे स्पार्कल हो रहा था और इन्हें ये मशीन मैनुअली ऑपरेट करनी थी। जहाँ पे एक टाइम ऐसा आता है कि डोर्स बंद होना शुरू हो जाते हैं, ऑक्सीजन फिल्टर होती है, जिसके कारण जूड जिस तरफ था उसे तो ऑक्सीजन मिल जाती है लेकिन ईथन को नहीं मिलती है। काफी मशक्कत के बाद में ईथन ने इसी मशीन को कनेक्ट कर दिया था ताकि इस न्यूक्लियर रिएक्टर को वापस से इलेक्ट्रिसिटी मिल सके और ये चालू हो जाए, जिसके बाद में जूड ईथन को बचा लेता है। ईथन को अभी भी बहुत सारे सवालों के जवाब जानने बाकी थे, लेकिन जूड ये कुछ भी नहीं करने दे रहा था। अब इन दोनों के बीच में हाथापाई हो जाती है, जहाँ पे ईथन जूड को एक कमरे के अंदर बंद कर देता है और अब ईथन खुद ही इन सारे सवालों को जानने के लिए अपने फादर के होलोग्राफिक रिकॉर्डिंग सुनता है, जहाँ से ईथन को सब कुछ पता चलता है कि उन्होंने जो टाइम ट्रेवल बनाया है उस टाइम ट्रेवल से उन्हें कुछ भी नहीं मिलने वाला है। इसी कारण रिचर्ड ने हर जगह उस लैब के अंदर ईथन के ब्लड सैंपल लगा दिए थे ताकि अगर इसे कोई भी ऑपरेट कर सके तो वो सिर्फ और सिर्फ ईथन ही हो सके। जिसके बाद में रेजिना चाहती थी कि वो ही फ्यूचर में जाए और बच जाए। इन दोनों के बीच में बहस हो जाती है, जिसके बाद में रेजिना वहाँ दूसरे बंदे से पूछती कि क्या तुम्हें ये मशीन ऑपरेट करनी आती है। जब उस बंदे ने हाँ बोला तो इसके बाद में रेजिना ने ही रिचर्ड को वहाँ गोली से मार दिया। ये सारी बातें ईथन देख रहा था और अब उसे पता चलता है कि ये सब कुछ पहले से ही प्री प्लानिंग हो रखी थी। फ्यूचर में मुझे भेजा जाएगा और मैं ही उस मशीन को ऑपरेट करूंगा। इसी कारण रिचर्ड पास्ट के अंदर वो मैसेज पढ़ पाता है, लेकिन असल के अंदर फ्यूचर में कोई जिंदा ही नहीं बचता है। ईथन को ये भी पता चलता है कि जूड यहाँ पे रेजिना के साथ में काम किया करता था। रेजिना ने ही जूड को भेजा था ईथन का ध्यान रखने के लिए ताकि वो बड़ा हो, फ्यूचर में जाके उसके ब्लड सैंपल से ये टाइम ट्रेवल वाली मशीन वापस से चालू हो सके। अब जब जूड वापस आ चुका था तो जूड का कहना यही था कि हमें तो वापस चलना चाहिए, लेकिन ईथन के पास अब जब कोई मेडिसिन नहीं थी तो वो जाने से मना कर देता है और कहता है कि मैं तो वहाँ बिल्कुल भी नहीं जाऊंगा। जूड कहता है कि मैं तुम्हें नहीं मारना चाहता हूँ। जहाँ ईथन कहता है कि तुम मुझे क्यों मारोगे, तो इससे दो ही बातें पता चलती है कि या तो तुमने मुझे यही मार दिया और तुम वापस से चले गए, इसी कारण मेरा स्केलेटन अभी तक यहीं पड़ा है, या फिर ये हो सकता है कि अगर हम दोनों ही 2067 की टाइमलाइन में जाएंगे तो मुझे रेजिना शूट कर देगी और उसके बाद में वहीं पटक देगी, इसी कारण मेरा स्केलेटन बाहर पड़ा था। जूड इन बातों को नहीं समझ पाता और कहता है कि मैं तुम्हें नहीं मारना चाहता हूँ। ईथन कहता है कि मैं तुम पे बिलीव करता हूँ, तुम मेरे भाई जैसे हो। जूड चाहकर भी ईथन को नहीं मार पाता और वो जानता था कि अगर बाहर गया वो तो रेजिना उसे मार देगी, इसी कारण वो खुद को शूट कर लेता है। यहाँ दूसरी तरफ 2067 की टाइमलाइन के अंदर रेजिना वेट कर रही थी कि जैसे इस मशीन को पावर मिलेगी तो कुछ लोग जो कि मैंने चुने हैं वो फ्यूचर के अंदर चले जाएंगे। अब ईथन को अपने फादर की बात याद आने लगती है कि कैसे उसके फादर ने बोला था कि सिर्फ एक तुम ही हो जिसके ऊपर सारी चीजें टिकी हुई है, तुम्हें ही चुनना है कि सही क्या है और गलत क्या है। रेजिना यहाँ पे अपने लोगों को कहती है कि पूरी दुनिया को खत्म होना ही चाहिए, लोग यहाँ पे जिंदा रह के सिर्फ और सिर्फ अर्थ को बेकार कर रहे हैं। एक बार जब हर इंसान मारा जाएगा तो अर्थ अपने आप ही खुद को रिकवर और हील कर लेगी। हम लोग तब तक फ्यूचर में पहुंच चुके होंगे और वापस से नई मानव श्रृंखला बना लेंगे। लेकिन ईथन ने डिसाइड कर लिया था कि उसे क्या करना है। अब जब टाइमलाइन का पूरा टाइम खत्म होता है तो रेजिना को लगता है कि ईथन यहाँ से वापस आने वाला होगा, इसी कारण वो गार्ड को कह देती है कि अगर वो यहाँ से आए तो उसे शूट कर देना। लेकिन ईथन यहाँ पे पूरी मशीन को बंद करना शुरू कर देता है और इसी के साथ में वहाँ के सारे प्लांट्स को इसी मशीन के अंदर डाल देता है, जिससे सारे प्लांट्स टाइम ट्रेवल करके पहुंच जाते हैं 2067 के अंदर। और इसी के साथ में आर्ची के अंदर वो अपना पूरा वीडियो रिकॉर्डर पे सेट कर देता है कि कैसे रेजिना इन सारी चीजों के पीछे है। जब गवर्नमेंट इन चीजों को देखती है तो उन्हें सबसे पहले तो ये पता चलता है कि 407 साल बाद में अर्थ जीने लायक बन चुकी है, क्योंकि वहाँ पे प्लांट और ट्री सब कुछ आ चुके हैं। और इसी के साथ में रेजिना के गलत इरादों के कारण उसे अरेस्ट कर लिया जाता है। शहर के हर इंसान को ग्रीनरी बांटी जाती है ताकि वो इसका ध्यान रखे। इसी के साथ में जयंती के पास में भी एक फ्लावर आता है, जैसा कि एथन जयंती को प्रॉमिस करके गया था कि वो उसे ठीक करने के लिए सब कुछ करेगा। इस बार एथन जब बाहर जाके देखता है तो सारी टाइमलाइन वापस से बदल चुकी थी, यानी एथन का स्केलेटन गायब हो गया था, क्योंकि अगर इस टाइमलाइन के अंदर उसने ग्रीनरी भेजी थी तो लोगों ने वापस से उसे संभाल के रखना शुरू किया। इसका मतलब है कि फ्यूचर में आने वाले टाइम में लोग जिंदा रहेंगे। और एथन अब जब बाहर निकल के देखता है तो साल का डेवलपमेंट उसे दिखता है, यानी कि लोग जिंदा है और इसी के साथ में हर जगह ऑक्सीजन, ट्री और प्लांट्स भी हैं। इसी के साथ गाइस ये मूवी यहीं पे खत्म हो जाती है। तो आप सभी लोगों को ये साईफाई टाइम ट्रेवल की मूवी कैसी लगी मुझे जरूर बताइएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगली मूवी में, तब तक के लिए टाटा।